Hare Krishna. आज के कार्यक्रम में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। हमारे वक्ता हैं श्रीमान Prashant Mukund Prabhu जी। प्रभु जी ने दिल्ली विश्वविद्यालय से इंडस्ट्रियल केमिस्ट्री में ग्रेजुएशन करने के पश्चात Symbiosis Institute of Business Management से एमबीए किया है। प्रभु जी कॉरपोरेट व मीडिया के विभाग में भी कार्य कर चुके हैं। श्रीमान Prashant Mukund Prabhu जी iskcon के संस्थापक आचार्य भक्ति वेदांत स्वामी श्रील प्रभुपाद के प्रिय शिष्य परम पूज्य गोपाल कृष्ण गोस्वामी महाराज के दीक्षा प्राप्त शिष्य हैं। वर्तमान में प्रभु जी iskcon दिल्ली के अनेक प्रचार कार्यक्रमों यथा भगवत कथा एवं भगवान नाम प्रचार कार्य में भी अपना योगदान प्रदान कर रहे हैं। तो आइए श्रवण करते हैं श्रीमान Prashant Mukund Prabhu जी के श्रीमुख से। धन्यवाद। Hare Krishna.
Hare Krishna. आज हम आपको भगवत गीता के ग्यारहवें अध्याय के बारे में बताने जा रहे हैं। ये अध्याय, इसका नाम है विराट रूप। विराट रूप सभी लोग इस नाम से पहले से ही इस बात को जानते हैं कि विराट रूप क्या है। बहुत लोग इससे ज्ञात हैं कि विराट रूप में भगवान ने अपने विराट रूप को अर्जुन को दिखाया था। तो ये जो विराट रूप है, इसमें अर्जुन की इच्छा थी कि प्रभु आप मुझे अपना विश्व रूप दिखाएं। ऐसा नहीं था कि अर्जुन जो थे वो जानते नहीं थे कि भगवान जो हैं वो साक्षात स्वयं कृष्ण ही भगवान हैं, विराट रूप दिखने की क्या आवश्यकता थी। परंतु हमारे लिए अर्जुन ने भगवान से ये प्रश्न पूछा कि भगवान मैं आपका विराट रूप देखना चाहता हूँ। भगवान ने कहा कि अर्जुन तुम मेरा विराट रूप देखना चाहते हो, लेकिन इन नेत्रों से तुम मेरा विराट रूप नहीं दे सकते हो। ऐसा इस ग्यारहवें अध्याय के श्लोक संख्या आठ में भगवान कहते हैं, ना तुमाम शक्य से द्रष्टुमन एव स्वचक्षुषः दिव्यम ददात्मि ते चक्षु पश्य ये योगम ऐश्वरम। भगवान कहते हैं मेरी अचिंत योग शक्ति जिसको कोई चिंतन नहीं कर सकता है, कभी नहीं ना तुम माम शक्य से द्रष्टुम एव स्वचक्षुषः, तुम अपनी इन आंखों से देख नहीं पाओगे। इसलिए मैं क्या करता हूं, दिव्यम ददामि ते चक्षु, मैं तुम्हें दिव्य चक्षु देता हूं जिससे तुम मुझे देख पाओ।
कई बार लोग प्रश्न बोलते हैं कि क्या प्रभु जी आप लोगों ने भगवान देखा है? क्या आपके गुरु जी लोगों ने भगवान देखा है? क्या आप हमको भगवान दिखा सकते हैं? अरे अर्जुन जो भगवान के साक्षात संगी हैं, साख्य भाव में शिरोमणि हैं, वो अर्जुन भी भगवान को देख नहीं पा रहे हैं, उनके विराटता को, उनके इस महान ऐश्वर्य को कि सारे देवी देवता उनके शरीर में हैं। मृत्यु, हर चीज जन्म भगवान से हो रहा है। भगवान इसी अध्याय में कहते हैं कालो अस्मि, मैं काल रूप में हूं। और भगवान ने इस चीज को दिखाने के लिए दिव्य चक्षु प्रदान किए। कई बार हम सोचते हैं कि वृंदावन में जाओ तो वहां पर बंदर कई बार चश्मे ले लेते हैं। लोग बोलते हैं बंदर ने हमारा चश्मा ले लिया। तो वृंदावन के बंदर कोई साधारण जीव नहीं है, ये भी पारंगत वैष्णव है। किसी त्रुटि के कारण पशु शरीर में धाम में वास करते हैं। वो चश्मा क्यों लेते हैं? वो इसलिए चश्मा ले लेते हैं, कहते हैं कि तुम्हें वृंदावन धाम इन चश्मे से नहीं दिखेगा, इस चश्मे को उतारो और भक्ति रूपी चश्मा लगाओ, दिव्य चक्षु लगाओ, जिस चक्षु लगा करके अर्जुन ने भगवान के उस विराट रूप का दर्शन किया। तो कोई ये साधारण बात नहीं कि कोई भी व्यक्ति जाकर के वृंदावन का दर्शन कर ले। वृंदावन रम्य स्थान दिव्य चिंतामणि धाम, वृंदावन रम्य स्थान है, दिव्य धाम है, दिव्य चिंतामणि धाम है। जो चिंतन करेंगे वो पूर्ण हो जाएगा। लेकिन दिक्कत क्या है कि लोग वृंदावन तो जाते हैं, कुछ लोग लस्सी पीते हैं, कचौड़ी खाते हैं, पेड़े लेते हैं और वापस आ जाते हैं, कहते हैं हम वृंदावन धाम घुमाए। वृंदावन धाम को देखना इन चश्मों या इन आंखों से नहीं होगा। भगवान ने जैसे ददामी दिव्यम चक्षु, उनको दिव्य चक्षु प्रदान किए, वैसे ही अगर हम भगवान से प्रार्थना करें कि हे प्रभु मुझे आप आपको समझने के लिए बुद्धि दें, आपके दर्शन के लिए आप मुझे नेत्र प्रदान करें, तो ये भगवान इस अध्याय में वर्णन करते हुए कहते हैं। और आगे भगवान कहते हैं कि सारे के सारे देवी देवता मुझ में वास करते हैं, कोई मेरी शरण में आता है तो सभी देवता उस पर कृपा करते हैं। इसी अध्याय के पंद्रह नंबर श्लोक में भगवान ने बड़ी सुंदर रूप से कहा, पश्यामि देवस्त्वं देवदेहे सर्वस्तथा भूत विशेष संगान ब्रह्माणमीशं कमल संस्था मुनिऋषः सर्वानुरगाश्च दिव्यान। अर्जुन कहता है कि हे प्रभु, मैं आपके शरीर में सारे देवताओं तथा अन्य विविध जीवों को भी एकत्रित देख रहा हूं। मैं आपके हृदय में आसीन कमल पर आसीन ब्रह्मा को, शिवजी तथा समस्त ऋषियों को एवं दिव्य सर्पों को भी देख रहा हूं। लोग बोलते हैं शिवजी, ब्रह्मा जी, विष्णु जी यही भगवान है। यहाँ पर अर्जुन को जब दिव्य नेत्र मिले तो वो देख पा रहे हैं कि भगवान के इस विग्रह में अंदर आसीन ब्रह्मा भी बैठे हैं, कमल आसीन ब्रह्मा और शिवजी हैं और ऋषि मुनि हैं। तो आप समझ पा रहे हैं कि ये भगवान का एक विराट रूप एक शरीर है जिसके अंदर यहाँ पर शिवजी, यहाँ पर ब्रह्मा जी विराजमान है।
तो जब शिवजी भगवान के इस शरीर का एक स्थान का अंग है तो कैसे कोई बोल सकता है ब्रह्मा विष्णु महेश सब समान है? ये क्यों हो रहा है? क्योंकि दिव्य नेत्र नहीं है। दिव्य नेत्र कैसे मिलेंगे? भजन करने से। ऐसे ही पद्म पुराण में एक प्राचीन कथा आती है इसी अध्याय से जुड़ी हुई, जिसे भगवान विष्णु ने स्वयं लक्ष्मी जी को बताया। भगवान कहते हैं, आज से कई वर्ष पुरानी ये प्राचीन इतिहास है, प्रणीता नदी के तट पर जहां मेघ नगर नाम का एक नगर था, उस मेघ घर में एक तीर्थ था जिसे मेखला तीर्थ कहते थे। यहाँ पर भगवान वामन, भगवान नरसिंह का दर्शन होता था। भगवान वामन और नरसिंह का दर्शन करने मात्र से लोगों के सभी पाप मुक्त हो जाते थे। यहाँ इसी तीर्थ मेखला तीर्थ जो कि प्रणीता नदी के तट पर था, एक बहुत सुनिष्ठ ब्राह्मण रहते थे, ब्रह्मचा ब्रह्मचारी जो भाव रखते थे, ब्रह्मपरायण थे, और इस प्रकार से उनका नाम था सुनंद। सुनंद सुनंद नाम के ये जो ब्राह्मण थे, ये ब्राह्मण के सभी कर्तव्यों को पूर्ण रूप से पालन करते थे। गीता, भागवत और अन्य शास्त्रों का अध्ययन थे करते थे, जप करते थे भगवान के नाम का। लोग बोलते हैं अगर हम भगवान की भक्ति करेंगे तो क्या हो जाएगा, गीता का अध्याय पढ़ेंगे तो क्या हो जाएगा, हमारे पास टाइम नहीं है गीता पढ़ने के लिए, अजी कल आइएगा, प्रवचन में आने का टाइम नहीं है। अखबार पढ़ते हैं हम लोग, जिस अखबार की खबर अगले दिन डस्टबिन में हम उस अखबार को फेंक देते हैं। अखबार पढ़ा आपने और उसको अगले दिन डस्टबिन में फेंक दिया, तो ये कौन सा ज्ञान है जो कल रेडी वाले को, कबाड़ी वाले को या फिर डस्टबिन में जाने वाला ज्ञान है। और उसी स्थान पर हम गीता को रखते हैं अपने घर में, कहाँ? मंदिर में, देव स्थानों में, लेकिन पढ़ते नहीं हैं। यथारूप लिखा है श्रील प्रभुपाद जी ने गीता में, तो हम यथारूप में प्लास्टिक कवर लगा के उसको घर में रखते हैं, उसको उतारते भी नहीं है। लोगों से पूछो आपने गीता पढ़ी है, कहाँ पढ़ी है? जिस दिन से आपने दी है प्रभु जी उस दिन से वहीं की वहीं पड़ी है। <laughs> अरे पढ़ा नहीं रहने देना है, उसको पढ़ना है, खोल करके पढ़े तो बोलते हैं टाइम नहीं, क्यों पढ़े? देखिए सुनंद ने अपने जीवन में ब्राह्मण उचित कार्य किए, धर्म परायण बने, उन्होंने ब्रह्मचार्य व्रत का पालन किया, अहंकार रहित होकर के भगवान का भजन किया। तो सुनंद एक बार एक जगह तीर्थ स्थान पर घूमने गए थे, उस जगह का नाम था विवाह मंडप। विवाह मंडप नाम के स्थान पर जब ये पहुंचे, उस नगर में आए, तो यहाँ पर रहने का कोई स्थान नहीं मिला। कभी कभी ऐसा होता है तीर्थ यात्राओं पे जाओ वृंदावन आदि, तो सारे गेस्ट हाउस कार्तिक में बंद होते हैं, कोई जगह नहीं होती, मतलब भरे होते हैं, जगह नहीं होती है। आप जगन्नाथपुरी जाएं जगन्नाथ रथ यात्रा में तो वहाँ भरे होते हैं, गौर पूर्णिमा में आप मायापुर जाएं तो भरे होते हैं, रामनवमी में अयोध्या जाएं तो वहाँ भरे होते हैं। तो इन फेस्टिवल्स में हमें जगह नहीं मिलती। ऐसे ही इनको भी विवाह मंडप नगर में कोई जगह नहीं मिली। सुनंद ने वहाँ उसी गांव के उस तीर्थ यात्रा के दौरान पड़े उस गांव में जाकर वहाँ के ग्रामपाल मुखिया से कहा, मुखिया जी क्या रात को ठहरने का कोई स्थान मिल जाएगा? मुखिया जी बोले, आप कौन? कहा, मैं सुनंद ब्राह्मण हूं और मैं मेखला तीर्थ से आया हूं, भ्रमण पे निकला था, कोई स्थान ना पाने के कारण मैं आपके पास आया हूं। उन्होंने कहा ठीक है, हमारे पास में एक धर्मशाला है, उस धर्मशाला में आप रुक सकते हैं। तो मुखिया जी ने धर्मशाला में रुकने की स्थान दिया। तो मेखला तीर्थ से चलते वक्त कई मित्र परिजन रास्ते में जुड़ते गए और उन सबको लेकर के सुनंद वहां पहुंचे और वहां पहुंचने के बाद रात्रि विश्राम किया। तो ये जो रास्ते में इनको मिले थे कई यात्री, ये सबके सब यात्रा पे तो जा रहे थे लेकिन यात्रा के भाव पे नहीं जा रहे थे। कई बार ऐसा होता है कि हम जो है शरीर से तो धाम में पहुंचते हैं लेकिन हमारा मन हमारे शहरों में होता है। लेकिन जो सुनंद जैसे भक्त होते हैं जिनका मन भगवान में लगा रहता है, उनका मन धाम में पहले पहुंचता है और फिर बाद में उनका शरीर पहुंचता है। लेकिन ऐसा आजकल देखा नहीं जाता। हम ट्रेन का टिकट कराते हैं, एयरप्लेन का एयरप्लेन का टिकट कराते हैं और टिकट में, स्टेइंग फैसिलिटी में और सोचते इसी की प्लानिंग करते करते हम धाम में पहुंच जाते हैं। वहाँ पर भी प्रसाद कहाँ मिलेगा, कैसे रहेंगे, दर्शन कहाँ करेंगे और उसी प्लानिंग में वापस आते हैं। देखिए, धाम में जाएं तो धाम के भाव को अर्जित करें, फिर धाम में जाएं, नहीं तो क्या हो सकता है। सुनंद के साथ भी बड़े सारे यात्री थे, लेकिन सुनंद और उन यात्रियों को ग्रामपाल ने उस धर्मशाला में रुकने की जगह दी। सुबह देखते हैं जब सुनंद की नेत्र खुले, सूर्य की रोशनी उनके आंखों पर पड़ी, तो देखते हैं उस ब्रह्म मुहूर्त ब्रह्म वेला में कि ये क्या है, मैं धर्मशाला के बाहर मिट्टी में लेटा हुआ हूं। ये बिल्कुल ही एकदम परेशान हो गए, ये सोचने लगे ऐसा क्यों हो गया। अब ये ग्रामपाल के पास जाने का सोच रहे थे, इससे पहले उन्होंने सोचा पास की नदी में जाके स्नान करूं, भगवान के मंदिर का दर्शन करूं, उसके बाद जाके ग्रामपाल से बोलूंगा कि मैं मिट्टी में कैसे पहुंच गया, ये कौन सी आश्चर्यचकित घटना हो गई है। लेकिन जब थोड़ी देर बाद ये देखते हैं कि वो ग्रामपाल रोता रोता सुनंद के पास आया, कहा सुनंद जी, सुनंद जी, आप सुनंद जी हैं? कहा हाँ। आपको मैंने रात में रुकने का स्थान दिया था? कहा हाँ, लेकिन मैं आपसे प्रश्न पूछना चाहता हूं। ग्रामपाल ने कहा चुप रहिए, पहले आप मेरी बात सुनिए। मैं जानता हूं कि आप बहुत बड़े ब्राह्मण हैं और आप बहुत ही परम भाव को प्राप्त ब्राह्मण हैं। आप एक ऐसे तीर्थ यात्री हैं जिसका मन उसके शरीर से पहले तीर्थ यात्रा में पहुंच जाता है। तो हम जब तीर्थ यात्राओं में जाएं, ट्रेन में जाएं, कथाओं की चर्चा करते हुए जाना चाहिए। प्रसाद ना भी मिले, फैसिलिटीज ना भी मिले, हमको उस पर चिंतन नहीं करना चाहिए। हमको किस पे चिंतन करना चाहिए? हमारा पूरा फोकस होना चाहिए भगवान के बारे में अधिक से अधिक श्रवण करने के लिए। देखिए, वैसे तो ज़्यादा भ्रमण करना शास्त्र कहते हैं विषय के कारण हमारे विषय वस्तु आनंद पाना चाहते हैं, हमारे आंतरिक मन, आंखें, इसलिए हम ज्यादा घूमते हैं, स्थानों पर जाते हैं। लेकिन भक्त लोग इन स्थानों पर क्यों जाते हैं? वो तो विषय वासनाओं में फंसे नहीं है, फिर क्यों जाते हैं? वो इसलिए जाते हैं कि वहां साधु संग करने का मौका मिलेगा। कुछ दिन के लिए मरकर तो देखा जाए। जो हम सोचते हैं परिवार से अगर मैं दो दिन के लिए भी गायब हो गया तो मेरे परिवार की देखरेख कौन करेगा? कभी दो दिन फोन स्विच ऑफ कर कर देखिए, आपका परिवार आपको याद नहीं करेगा। क्योंकि अगर आपकी मृत्यु आज आ जाती है तो कल देखरेख कौन करेगा? भगवान इसी अध्याय में कहते हैं, इस विराट रूप को देख लो अर्जुन, मैं ही हूं सृष्टि का आदि, मैं ही हूं सृष्टि का मध्य, मैं ही हूं सृष्टि का अंत, मुझी से उद्गम है, मुझी में सब कुछ समाप्त है। तैंतीस करोड़ देवता, ऋषि मुनि, नदियां, वृक्ष आदि सब मुझ में समाया हुआ है। हम उन भगवान के लिए क्या कुछ समय नहीं निकाल सकते? एक दिन मृत्यु आ जाएगी, उसके बाद क्या होगा, उसके बाद क्या करेंगे, फिर कौन चलाएगा? फिर मैं कहूंगा मुझे शरीर दो, मैं अपने परिवार का निर्वाह करना चाहता हूं, लेकिन भगवान कहेंगे टाइम इज ओवर, कुछ दिन के लिए किराए का यह मकान मिला था, अब चलो इससे बाहर, तुमने इस किराए के मकान में रहते हुए इसका सदुपयोग नहीं किया, अब रेंट खत्म, आप बाहर निकलो। हमारा जब जन्म होता है तभी है मैन्युफैक्चरिंग डेट के साथ एक्सपायरी डेट स्टैंप होती है, लेकिन हमारा मोर फोकस, हमारा ज्यादा ध्यान केंद्रित किस पर होता है? हमारा केंद्रित होता है जन्मदिन मनाने पर। हमारा ये नहीं होता कि पल पल एक एक वर्ष गुजर रहा है और मैं अपनी एक्सपायरी डेट के नजदीक जा रहा हूं। दवाई की दुकान में अगर कभी ध्यान से देखा जाए तो केमिस्ट जो होता है दवाई की दुकान में, वो ज्यादा ध्यान किस पे रखता है? कहीं मेरी दुकान में रखी दवाइयां एक्सपायर तो नहीं हो गई हैं। वो रोज नई दवाइयों से ज्यादा एक्सपायरी डेट की दवाइयों को रोज पत्ते पलट पलट के, शीशियों को घुमा घुमा करके देखता है। क्यों? क्योंकि उसको पता है एक्सपायरी डेट हो गई, फिर उसके बाद इस दवाई की कोई उपयोगिता नहीं है। दवाई है, इसके अंदर औषधि है, लेकिन ये किसी का भला नहीं कर सकती है। ऐसे ही जब तक हम इस मनुष्य शरीर में हैं तब हम भजन कर सकते हैं, इस मनुष्य शरीर को छूट जाने के बाद हम भजन नहीं कर पाएंगे। तो इसलिए यात्रा का क्या भाव होना चाहिए? अधिक से अधिक श्रवण, अधिक से अधिक साधु संग। चाहे दर्शन न भी कर पाए, हमारे लिए दर्शन से ज्यादा कथा सत्संग मुख्य है। क्योंकि अगर आप देखें धाम तीर्थों में गाय, गधे, पशु भी कुंडों में स्नान करते हैं और बाहर निकलते हैं, क्या उनमें कभी परिवर्तन देखा? उनमें परिवर्तन क्यों नहीं? क्योंकि उन्होंने कभी कथा नहीं सुनी। वासुदेवम कथा रुचि, जब वासुदेव की कथाओं में रुचि होती है तभी अंतःकरण शुद्ध होता है, अन्यथा अंतःकरण शुद्ध नहीं होगा। आप देखें बारिश के दिनों में कि जो चूहों के बिल में सांप रहते हैं, वैसे तो सांप कोई बिल नहीं बनाता है, चूहे बिल बनाते हैं। क्या करेंगे, एक साइड से एंट्री मारेंगे, अंदर छोटे-छोटे फ्लैट्स बनाएंगे, Guest house, children house, parent house और मेन मेंबर हाउस, ऐसे रूम बनाते हैं। Children room, guest room, living room, bedroom, main room, drawing room, सारे रूम्स बनाते हैं और आपके घरों से छोटा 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 सामान चुरा कर ले जाएंगे और उनमें भरते रहेंगे। और दूसरी जगह एग्जिट गेट बनाते हैं, निकलने का स्थान, एक जगह अंदर जाने का स्थान, एक जगह निकलने का स्थान। सांप बैठ करके देख रहा है, सांप बैठ करके देखता रहता है, कहता है बड़ा अच्छा स्थान बना है, एक दिन इसको भक्षण करूंगा। तो अगर सांप इधर से घुसे तो चूहा इधर से बाहर निकल जाएगा। तो सर्प ऐसा नहीं करता, सर्प बड़ा चालू है, बड़ा चालाक है, इधर अपना फन लगा के बैठता है और अपनी पूंछ को उस चूहे के बिल के पीछे से डालता है, एंट्री गेट से, आने वाले स्थान से। चूहा अंदर बैठा सोचता है सर्प आ गया, किधर भागेगा? एग्जिट गेट की ओर भागेगा। वो इधर की ओर भागता है पर देखता है इधर तो फन लगा करके सांप महाराज जो है फन कर रहे हैं, बहुत ही फन में है और फन करते करते वो अपने फन से गप करके इस चूहे को खा लेते हैं। ऐसे ही मृत्यु एक जगह मुंह खोलकर बैठी है और परेशानियां इधर की तरफ से एंट्री करती है। जब हम परेशानी से बचने का दूसरा रास्ता ढूंढते हैं तो हम मृत्यु की ओर बढ़ रहे होते हैं, एक्सपायरी डेट की ओर बढ़ रहे होते हैं। ऐसे ही लोग अपना पूरा जीवन गुजार देते हैं लेकिन ठाकुर जी को, भगवान श्री कृष्ण को, विराट रूप को समझ नहीं पाते कि सृष्टि में जो कुछ भी दिख रहा है ये सब कुछ ही भगवान है, ये सब कुछ भगवान का विराट रूप है। भगवान कहते हैं ये नदियां मेरी नाड़ियां हैं, ये रोंगटे वृक्ष हैं, ये नासिकाएं, ये घुटने, ये पिंडलियां, ये लोक हैं। छह लोक भगवान की कमर के नीचे के भाग में हैं, छह लोक ऊपर, सात लोक सात नीचे, वैकुंठ धाम, सब कुछ भगवान के शरीर में है। तो इस प्रकार से ग्रामपाल रोता हुआ गया और कहता है सुनंद जी मैं जानता हूं आप बहुत बड़े भक्त हैं, बहुत धर्मपरायण हैं। बोले क्या हो गया? बोले कल रात्रि को मेरे ही पुत्र का एक मित्र आया था, आप लोगों को जब मैंने धर्मशाला में रुकवाया तो वहां पर मैंने अपने पुत्र के मित्र को भी रुकवा दिया था और मेरा पुत्र जो था वो अपने मित्र को बचाने के लिए गया। तो सुनंद जी कहते हैं बचाने के लिए मतलब? कहा इस धर्मशाला में एक राक्षस रहता है और उस राक्षस का भक्षण है गांव के आने वाले यात्री, अन्यथा वो गांव के लोगों को खाएगा। गांव के लोगों की रक्षा करना मुखिया का धर्म है, तो मैं उनकी रक्षा करने के लिए यात्रियों को धर्मशाला में रुकवा देता हूं जिन्हें कोई जगह ना मिले, और वो राक्षस सबका भक्षण कर लेता है। लेकिन कल गलती से मेरे ही पुत्र का मित्र आया था और उस मित्र ने अंदर जाकर के उस में रहने के लिए मुझसे स्थान मांगा और मेरा पुत्र उसको बुलाने गया तो राक्षस मेरे पुत्र को जानता नहीं था, अनजाने में ही उनने मेरे पुत्र का भी भक्षण कर लिया। जब मैंने राक्षस से कहा कि हे राक्षस ये बताओ किस तरह से मेरा पुत्र वापिस आएगा, तो उस राक्षस ने अपनी कथा सुनाई। वो राक्षस कहता है मुखिया से कि अरे सुनिए मुखिया जी, आपके बच्चे को बचाने का कोई तरीका नहीं है। मैं आपको अपनी प्राचीन कथा सुनाता हूँ। मैं जो था, ग्रामपाल ने, ग्रामपाल को राक्षस ने अपनी सच्चाई बताई। कहता है कि एक बार किसान खेती कर रहा था और किसान खेती कर रहा था तो उस किसान खेती करते में उसने देखा नहीं, ध्यान नहीं दिया कि एक गिद्ध ने आकर के एक व्यक्ति को पूरा खा लिया है। पहले ज़माने में वल्चर्स, गिद्ध बहुत होते थे गांव में, लेकिन आजकल गिद्ध एक्सटिंक्ट हो गए, गायब हो गए, दिखते नहीं हैं। गिद्ध ने पूरा इस आदमी को खा लिया है और मैं अपनी किसानी खेती पे ध्यान दे रहा था। तो उन्होंने बताया ग्रामपाल को कि मैं जो है ना खेती पे पूरा ध्यान दे रहा था वो किसान, और इतने में वहां से तपस्वी आए और उन तपस्वी ने देखा और कहा, किसान तुम कैसे निर्दयी व्यक्ति हो, तुम्हारे ही खेत के किनारे में एक गरीब व्यक्ति को, एक अपाहिज व्यक्ति को गिद्ध खा रहा है, लेकिन तुमने उसका रक्षा नहीं करी। तुम अपनी कुदाल, अपना हल, अपना फावड़ा लेकर जाते, उस गिद्ध को भगाते, उसे मारते और उस अपाहिज व्यक्ति की रक्षा करते, लेकिन तुमने उसकी रक्षा नहीं करी। इसलिए मैं तुम्हें श्राप देता हूं कि तुम भी राक्षस बन जाओ, राक्षस जैसी प्रवृत्ति है। तो उस ग्रामपाल को राक्षस ने बताया कि वो किसान और कोई नहीं, वो मैं था, इसलिए मैं राक्षस बन गया। तो सुनंद जी, मैंने उस राक्षस से पूछा, तुम राक्षस तो बन गए, तो मेरे पुत्र और की मुक्ति का तरीका क्या है? उसने कहा, पहले तुम मेरी मुक्ति करो, तब मैं तुम्हारे पुत्र की मुक्ति का रास्ता बताऊंगा। तो मैंने उस राक्षस से पूछा, तुम्हारी मुक्ति का कारण क्या है? तो वो जोर जोर से आपका नाम लेने लगा, सुनंद जी को लाओ, सुनंद जी को लाओ, सुनंद जी को लाओ। मैंने जाकर के उससे पूछा, सुनंद जी को क्यों लाओ? तो मुखिया को राक्षस ने बताया, क्योंकि सुनंद जी जो हैं भगवत गीता के ग्यारहवें अध्याय का पाठ निरंतर करते रहते हैं। विराट रूप में पचपन श्लोकों का जो ये अध्याय है, इसको निरंतर इसका गान करते हैं, इसका पाठ करते हैं। इससे उनका अंतःकरण शुद्ध हो गया है, उनके विचार शुद्ध हो गए हैं। जब मैं ब्रह्म राक्षस, जब मैं राक्षस बना था तो मुझे तपस्वी ने कहा था कि ओ किसान, तुम्हें राक्षस बनने का मैंने श्राप तो दिया है, लेकिन तुम्हारी मुक्ति होगी जब कोई व्यक्ति भगवत गीता के ग्यारहवें अध्याय को सात बार पढ़ के उसे अभिमंत्रित करके जल तुम्हारे ऊपर छिड़क दे, तुम्हारी मुक्ति हो जाएगी। इसलिए उसने सुनंद जी आपको रात में नहीं खाया, सारे लोगों को खा गया, यहां तक मेरे पुत्र को खा गया। तो आप मुझसे प्रश्न पूछने वाले हैं ना कि आप बाहर मिट्टी में कैसे पड़े थे, मैं आपको उत्तर देता हूं। ग्रामपाल ने कहा, सुनंद जी आप मिट्टी में इसलिए पड़े थे कि उस राक्षस ने आपको उठा के बाहर फेंक दिया। कहा ये आदमी भगवत गीता का ग्यारहवां अध्याय पढ़ता है, इस कारण से इसका शरीर दिव्य हो गया, इसको मैं खा नहीं सकता हूं। मतलब सोचिए, अगर गीता का पाठ करेंगे, भूत पिशाच निकट नहीं आवे। लोग बोलते हैं भूत पिशाच ये सब निकट नहीं आते हैं। अगर कोई व्यक्ति कंठी धारण करता है, तिलक लगाता है, जाप करता है, गीता का अध्याय का पाठ करता है, भूत प्रेत ये आपको परेशान नहीं करेंगे, बिल्कुल भी आप इनसे मुक्त हो जाएंगे। इस प्रकार से व्याख्यान करके उस राक्षस ने सारी बात सुनंद को बताई।
ग्रामपाल को बताई, ग्रामपाल ने सुनंद को बताई। तो इस प्रकार से सुनंद जी गए, उन्होंने सात बार गीता के अध्याय का पाठ किया, ग्यारहवें अध्याय का, और इस सात बार पढ़कर अभिमंत्रित जल से उस राक्षस के ऊपर छिड़काव किया। राक्षस अपनी योनि से मुक्त होकर स्वर्ग को चला गया। सभी लोग इस बात को देखकर बड़े आश्चर्यचकित थे कि उसने जितने भी राक्षसों को, जितने भी यात्रियों को खाया था उस राक्षस ने, जितने यात्री थे सभी यात्री विष्णु रूप लेकर के सुनंद जी को दंडवत प्रणाम कर रहे थे। आपके कारण हमारी मुक्ति हो गई, हम भगवान विष्णु के धाम जा रहे हैं। सब यात्री किसी भी भावना से, लेकिन आए तो यात्रा के लिए थे, और उन्होंने अभी भगवत गीता के अध्यायों का श्रवण कर लिया। इसका मतलब यहाँ पुष्ट होता है यात्रा का कारण गीता का, भागवत का श्रवण है, दर्शन नहीं। दर्शन के कारण तो राक्षस के भक्षण हो गया था, लेकिन बिन दर्शन के बाद जब उन्होंने श्रवण कर लिया तब उनकी यात्रा पूर्ण हुई। सभी को विष्णु रूप मिला, सभी विष्णु धाम को चले गए और उनका पुत्र भी विष्णु रूप लेकर सामने प्रकट हुआ। तो उस ग्रामपाल ने पुत्र से कहा, पुत्र तुम वापस मेरे साथ घर क्यों नहीं चलते? उसने कहा, पिताजी अब तो मैं धाम को जा रहा हूँ, मैं तो आपको भी उपदेश दूंगा, अपने जीवन का, मनुष्य जीवन का दुरुपयोग मत करिए। इस राक्षस तो अब मुक्त हो चुका है, यात्रियों को रोक रोक करके इसका भक्षण करा के आपने बड़ा पाप अर्जित किया है। पाप से मुक्त होना चाहते हैं तो एक ही रास्ता है, इस गीता के ग्यारहवें अध्याय का निरंतर पाठ करिए, जाप करिए, अपने जीवन को शुद्ध बनाइए। इस प्रकार से उसने निरंतर जाप किया, निरंतर पाठ किया और ग्रामपाल भी मुक्त हुआ और सुनंद जी ग्रामपाल के बता करके भगवान के धाम को चले गए अंत समय में। तो देखिए कितने लोगों का भला होता है। भगवान गीता के इसी अध्याय के अंत में बहुत सुंदर बात वर्णन करते हैं। भगवान कहते हैं, क्या हम भी भगवान को उसी प्रकार देख पाएंगे जैसे सुनंद जी देख पा रहे थे, जैसे अर्जुन देख पा रहा था? क्योंकि हमें लगता है भगवान में और भगवान के नाम में भेद है, भगवान में और भगवान के गीता के ज्ञान में भेद है। जबकि शास्त्र कहते हैं गीता का जो ज्ञान है इसको पढ़ने पर आपको वही उपदेश मिलेंगे जो साक्षात कृष्ण के द्वारा आपको प्रकट रूप में मिलेंगे। भगवान का नाम जप करने में आपको वही फल मिलेगा जो भगवान का दर्शन करने में मिलेगा। अभिन्नत नाम नामिनो, नाम में और जिसका ये नाम है उनमें भेद नहीं। ज्ञान जिसका है, जिसके द्वारा ये उपदेश दिया गया, उसमें और डायरेक्ट भगवान के उपदेश में कोई भेद नहीं। अर्जुन भी जब भगवान श्री कृष्ण के धाम चले जाने के बाद चिंतित थे कि मैं क्या करूं, कैसे भगवान कृष्ण का संग करूं, तो उन्होंने गीता के उपदेशों का स्मरण किया और पाया कि उनको ऐसा लग रहा है साक्षात कृष्ण उनके सामने खड़े, जबकि भगवान अपने नित्य लीला धाम गोलोक वृंदावन धाम को चाह चुके थे। तो यहाँ पर भगवान इसके पचपन नंबर श्लोक में ग्यारहवें अध्याय के कहते हैं, भक्त्या तु अनन्या शक्य अहम एवं विदो अर्जुन ज्ञातुम द्रष्टुम च तत्त्वेन प्रवष्टुम च परंतपः। हे अर्जुन, केवल अनन्य भक्ति, भक्त्या तु अनन्य शक्य। अगर हम अनन्य भक्ति करते हैं, किसी और चीज का विचार ना करते हुए, किसी और रास्ते का अनुगमन ना करते हुए खाली भक्ति मार्ग में चलते हैं, तो कहते हैं जिस रूप में अर्जुन मैं तुम्हारे समक्ष खड़ा हूं, इसी प्रकार मेरे भक्त मेरा साक्षात दर्शन कर पाएंगे। ज्ञातुम द्रष्टुम च तत्वेना, हमें भगवान का ज्ञातुम, भगवान का ज्ञान भी होगा, द्रष्टुम हम भगवान का दर्शन भी कर पाएंगे, च तत्वेना और तत्व से भगवान को समझ पाएंगे, और अंत में प्रवष्टेन च परंतपः, और इसी विधि से तुम मेरे ज्ञान के रहस्य को पा सकते हो। हम भी इस गीता के ज्ञान को पा सकेंगे, भगवान के धाम को जा सकेंगे, अगर हम इन अध्यायों के ऊपर, इनकी महिमाओं के ऊपर अपनी श्रद्धा रखते हैं, अनन्य भाव से भजन करते हैं। तीर्थ यात्राओं में जाकर के खाली फोटोग्राफ खींचना और दर्शन करना नहीं, उनके अलावा मेन फोकस, मेरा मुख्य कारण साधु संग और कथा श्रवण हो। मेरे मन धाम में पहले पहुंचे, मेरा शरीर बाद में पहुंचे। तो अगर हम ऐसा पालन करेंगे तो हम भी सुनंद जी की तरह जन कल्याण कर पाएंगे और अंत में भगवान के धाम को जा पाएंगे। आशा करते हैं आप भी इस अध्याय को पढ़ेंगे और अपने जीवन को सफल बनाएंगे। Hare Krishna.
For more such devotional programs, please watch Hare Krishna Television. To get this channel, please contact your cable or DTH operator. For more information, please call 8767 845 845.